सब्सक्राइब कीजिए AQ Tech Hindi चैनल को और दबाइए इस बेल बटन को टेकनलोजी वीडियो सबसे पले देखने के लिए Hello Friends Welcome Back to my channel दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपके पास Redmi phone में theme का आईकन अगर show नहीं हो रहा है तो इसकी problem जो है कैसे solve कर सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको यहीं बताने वाला हूँ तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर theme आइकन जो है show नहीं हो रहा है अभी आपको यहाँ पर menus में जाकर भी बताओंगा यहाँ पर आप देख सकते हैं search में type कर लेता है तो आप यहां पर देख सकते हैं इसके उपर अगर यहां पर मैं theme सर्च कर रहा हूं तो यहां पर इसको किलिक करने बाद यह बोड़ रा है get the app तो यहां पर app जो है remove हो गया है तो आपको जो इसको अभी cut करना है यहां पर phone की आपको setting में जाना है उसके बाद आपको scroll down करना है फिर आपको यहां पर apps के ओपर किलिक कर देना है उसके बाद यहां पर manage apps पर किलिक करना है फिर यहां पर search bar में type करना है themes तो जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको यह शो हो जाएगा, आप जो है इस पर किलिक कीजिए, उसके बाद यहाँ पर अपडेट के ओपर किलिक कीजिए, ओके कीजिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके बाद आप फिर से ओपन कीजिए, उसके बा आप यहां पर देख सकते हैं आप यहां पर थीम का आइकन जो है कुछ इस तरीके से शो हो रहा है तो आप इस पर किलिक किजिए उसके बाद यहां पर आपको परमिशन दे देना है यहां पर इसके टर्मेंड कंडिशन से यहां पर एगरी कर लेते हैं उसके बाद आप यहां तो इसी तरीकते से आप इसली रेणी मी फोंट में ऐकर आपके पास एकन शो नहीं हो रहा तो आप इस तरीके से इसकी पर्वॉब्रमन कर सकते हैं अपको यह चोठा से वीडियो पसंद आ अगया हो तो प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करें बिना मत जाना मिलते है नेक्स्ट वीडियो में